बच्चों, Jyotiseasylearning चैनल में आप सबका स्वागत है। हम देख रहे हैं फिफ्थ स्टैंडर्ड का हमारा सेकंड chapter Number Work. तो प्रॉब्लम सेट 2 चल रहा है हमारा और उसमें से हम फोर्थ क्वेश्चन आज देखने वाले हैं। तो थर्ड थ्री क्वेश्चन हमारे हो गए हैं, फोर्थ क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे तो देख लेना बच्चों और समझ लेना। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। बच्चों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा। तो हम देखते हैं हमारा सेकंड चैप्टर प्रॉब्लम सेट 2 में से फोर्थ क्वेश्चन लिखा है मैंने बच्चों, how many rupees do they make. तो क्या हमें पूछा है कि जो भी हमें नोट्स दी है उसमें से रुपीस हमें निकालने हैं और how many rupees do they make. तो कितने जो आते हैं मिला के सब वो देखना है। तो फर्स्ट हम देखते हैं हमें कौन से नोट्स दिए हैं, कितने हैं वो देखते हैं। तो twenty, twenty notes of 1000 rupees, तो इसका पहले निकालते हैं हम 20 नोट्स ऑफ आंसर लिखते हैं। और फर्स्ट जो हमें दी है 20 नोट्स ऑफ 1000 रुपीज, तो लिखते हैं 20 नोट्स ऑफ 1000 रुपीज। तो बच्चों जितने भी नोट्स वो 20 नोट्स है तो 1000 के हैं, तो आपको पता है मल्टीप्लिकेशन करके हम निकालते हैं। तो जितने भी नोट्स है और कितने के हैं उसको आपको मल्टीप्लाई करना होता है, तो वो आपको करना है। 1000 के हैं तो पहले हम 1000 लिखते हैं, 1000 इंटू कितने के हैं, 20 के हैं, तो कितना होता है हम देखते हैं। तो बच्चों पहले से हम थोड़ा थोड़ी जगह बना लेते हैं, नहीं तो जगह हमें कम पड़ जाएगी। तो देखते हैं पहले हम आंसर ऊपर जरा लिखते हैं यहाँ और हमारा आंसर स्टार्ट करते हैं। तो 20 नोट्स ऑफ 1000 रुपीज तो लिखा। अब क्या करना है आपको देखना है कितने के हैं, 1000 के हैं, तो 1000 इंटू जितने रुपीस के हैं वो आपको मल्टीप्लाई करना है, इंटू ट्वेंटी करना है। तो ट्वेंटी नोट्स है, वन थाउजेंड के ट्वेंटी नोट्स है, तो मल्टीप्लाई किया। अब आपको लिखना है जो भी आपका आंसर आता है वो लिखना है, तो अच्छे से लिखना है। One thousand into one thousand into twenty is equal to. अब मल्टीप्लिकेशन जब भी जीरो होते हैं तो इजी हो जाता है। आपको पहले क्या करना है, अगर आपको जीरो ज़्यादा है और नंबर कम है तो जीरो को पहले हमें जो है काउंट करना है और लिखना है। तो वन जीरो है, टू जीरो है, थ्री जीरो है, फोर जीरो है, तो मैं पहले आपके फोर जीरोज लिख लेती हूँ। तो ये हमारे फोर जीरोज है, फोर जीरोज लिख लिए। अब जो भी नंबर बचे हैं उनका मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा, तो टू वन ज़ा टू, तो हमारा आ गया ट्वेंटी थाउजेंड। तो जब भी जीरोज होते हैं तब पहले जीरोज काउंट करने का है, जीरो कितने हैं वो लिखने का है और यूनिट प्लेस से लिखेंगे। और यहाँ आपका जो नंबर होता है टू वन ज़ा टू है, तो यहाँ टू लिखा और ट्वेंटी थाउजेंड आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं five notes, five notes of hundred rupees. तो हंड्रेड रुपीज के फाइव नोट्स है बच्चों, जो भी है हमने लिख लिए। अब लिखते हैं क्या करना है, हंड्रेड, हंड्रेड रुपीज के है तो हंड्रेड लिखा, इनटू कितने नोट्स है हमारे पास, नोट है फाइव, तो फाइव से आपको उसको मल्टीप्लाई करना है। और मैंने क्या बताया, जब भी जीरोज हो गए पहले जीरो काउंट करने का, जीरो लिखने का, तो यहाँ जीरो इस पर तर नहीं, नहीं है, तो यहाँ जो टू जीरोज है वो हम लिखते हैं वन टू लिखा। अब फाइव और वन का मल्टीप्लिकेशन करके आप लोग आपको लिखना है फाइव वन ज़ा फाइव। लेकिन लिखते वक्त आप अच्छे से यूनिट प्लेस से देखिएगा, ये जीरो टू जीरो लिखे और फाइव वन ज़ा फाइव, तो ये थर्ड प्लेस पे आएगा। तो अच्छे से लिखेंगे तो हमारा जो एडिशन है वो आपका अच्छे से आ जाएगा। जब आग, अगर आप यूनिट प्लेस से नहीं लिखते हो, यहाँ से लिखते हो तो आंसर गलत हो सकता है। तो ने-, देखते हैं नेक्स्ट हमें कौन से रुपीज के कितने नोट्स दिए हैं। तो एंड फोर्टीन नोट्स ऑफ टेन रुपीज, तो लिखते हैं फोर्टीन नोट्स of 10 rupees. तो बच्चों 10 रुपीज है तो 10 लिखा, कितने नोट्स है? 14 नोट्स है, तो इंटू 14 लिखा। अब आपको मल्टीप्लिकेशन करना है और मल्टीप्लिकेशन करते वक्त अगर 0 है तो 0 पहले हम दे देते हैं यहाँ, तो 1 0 काउंट किया मैंने, 1 0 है तो लिखा। अब 14 वन सा 14, तो 14 आपको लिखना है 1 और 4, और जैसा आपको मैंने बताया यूनिट प्लेस से लिखना है, तो मुझे थोड़ी जगह कम है इसीलिए आपको अच्छे से लिखना है। तो बच्चों क्या करना है, अब आपको इसकी एडिशन करके टोटल अमाउंट निकालनी है। तो कितना आ गया, पहले 20,000 आ गया, 500 आ गया, 140 आ गया। तो 10 रुपीज़ के 14 नोट्स थे, तो 0 पहले लिखा, 14 वन जा 14 लिखा। अब आपको एडिशन करनी है, तो एडिशन हमेशा यूनिट प्लेस से करना है आपको। तो 0 0 0 मतलब 0 आएगा हमें नीचे भी, और जो टेंस प्लेस है तो 0 है, 0 है, 4 है, तो 0 0 4 मतलब हमारा यहाँ 4 आ जाएगा बच्चों। अब देखते हैं 100 प्लेस में, तो यहाँ 0 है, नीचे से या ऊपर से कहीं से भी स्टार्ट करो आप, तो 0 है, 5 है, 1 है, तो 0 तो कुछ वैल्यू नहीं है, 5 प्लस 1 किया तो 6 आ गया, तो यहाँ आपको 6 लिखना है। और यहाँ कोई नंबर नहीं है, 0 है ऊपर, आपको वैसा ही 0 नीचे लिखना है और 2 जो है वैसा ही लिखना है। तो 20,640 रुपीज़ हमारे आ गए हैं। तो ये हमारी टोटल अमाउंट है। हमें टोटल अमाउंट निकालनी है। Total amount is equal to, तो कितनी आ गई, 20,640 आ गई। तो ऐसे आपको अच्छे से जीरो जब होते हैं तो जीरो काउंट करने के हैं और नंबर को मल्टीप्लाई करके लिखने का है, और प्लेसेस अच्छी तरह से देखकर ही आपको एडिशन करनी है। तो हम सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल है, हमने लिख लिया है 15 नोट्स ऑफ 1000 रुपीस है। तो आंसर हम लिखते हैं बच्चों वैसे ही करने का जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल किया है। तो 15 notes of 1000 rupees, 15 notes of 1000 rupees है, तो हम उसका जो है रुपीस निकालते हैं कितने होते हैं। 15 नोट्स ऑफ 1000 रुपीज। अब लिख लिया। अब क्या करना है, जो भी कितने के नोट्स है देखना है, तो वन थाउजेंड रुपीज के हैं तो लिखते हैं फर्स्ट वन थाउजेंड इंटू जितने नोट्स है उतने लिखने का है, तो फिफ्टीन नोट्स है हमारे पास तो फिफ्टीन लिखा। अब इज इक्वल टू, तो जगह एडजस्ट करनी पड़ेगी बच्चों अच्छे से, वन थाउजेंड लिखा इंटू फिफ्टीन लिखा। अब हमें करना है मल्टीप्लिकेशन। वन थाउजेंड रुपीज के फिफ्टीन नोट्स है, मल्टीप्लिकेशन करके हमें रुपीज निकालना है। तो पहले हमें काउंट करने हैं जीरोस, वन टू थ्री, तो वन टू थ्री जीरोस दिए और जो नंबर है उसका मल्टीप्लिकेशन करना है, तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, तो फिफ्टीन लिखा, तो हमारे हो गए फिफ्टीन, फिफ्टीन थाउजेंड। अब नेक्स्ट देखते हैं हमें कौन से रुपीस दिए हैं, ट्वेल्व नोट्स ऑफ हंड्रेड रुपीज, तो लिखते हैं ट्वेल्व नोट्स ऑफ हंड्रेड रुपीज। तो हंड्रेड रुपीज के ट्वेल्व नोट्स है, तो हम मल्टीप्लिकेशन करके उसका वैल्यू निकालते हैं, तो हंड्रेड लिखा इंटू ट्वेल्व लिखा। तो अब इसका मल्टीप्लिकेशन करना है। मल्टीप्लिकेशन करते वक्त पहले जीरोस लिखने हैं और यूनिट प्लेस से ही लिखने हैं। कितने जीरोस है, वन टू है बच्चों, तो यूनिट प्लेस से आपको ये जीरोस अच्छे से लिखने हैं, प्लेसेस देखने हैं, नहीं तो जो एडिशन है आपकी रॉन्ग हो जाएगी। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व लिखना है आपको, तो ये टू प्लेसेस पे हम ट्वेल्व लिखेंगे, तो लिखा। अब नेक्स्ट देखते हैं कौन से है, कितने हैं। एट नोट्स ऑफ टेन रुपीज है, तो लिखते हैं eight notes, eight notes of ten rupees. तो टेन रुपीज के एट नोट्स है हमारे पास। तो पहले कितने, कितने रुपीज का है, टेन रुपीज का है, एट नोट्स से लिखा। अब इसका मल्टीप्लिकेशन करना है, तो मल्टीप्लिकेशन करते वक्त जीरोस देखने हैं, तो वन जीरो है हमारे पास, तो वन जीरो लिखा और एट वन जा एट, और जो नंबर्स है उसकी मल्टीप्लिकेशन की, लेकिन ऐसे लिखना है क्या, नहीं, तो प्लेसेस को याद करना है, प्लेसेस में ही लिखना है। तो यूनिट प्लेस में जीरो और एट वन जा एट, टेंस प्लेस में आना चाहिए आपका। तो देखते हैं next, five coins of one rupees, five coins ऑफ वन रुपीज। तो वन रुपीज के फाइव कॉइन्स है हमारे पास, तो वन लिखते हैं पहले, वन रुपीज के हैं, इंटू फाइव करना है, आपके पास फाइव है तो चलिए देखते हैं फाइव वन जा फाइव, जीरो तो नहीं है तो फाइव वन जा फाइव आपको लिखना है, वो भी यूनिट प्लेस में, और इनकी एडिशन करके टोटल अमाउंट जो है आपको निकालनी है। तो यूनिट प्लेस से स्टार्ट करनी है एडिशन जीरो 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 फाइव, तो फाइव जैसा है वैसा लिखते हैं, तो जीरो है जीरो है एट है, तो एट में जीरो अगर मिक्स किया तो एट ही रह जाएगा, तो एट आ गया। अब, अब हमारा हंड्रेड प्लेस है, जीरो है टू है, तो यहाँ आपका जीरो और टू एडिशन करके टू आ जाएगा, जीरो को वैल्यू नहीं है तो टू में जीरो ऐड किया तो भी आपको टू ही मिल जाएगा, टू लिखा। अब देखते हैं नेक्स्ट प्लेस हमारा थाउजेंड प्लेस, तो फाइव है और वन है बच्चों, नीचे कोई नंबर नहीं है, तो फाइव में वन आगे बोलिएगा तो फाइव और सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ आपको सिक्स लिखना है। और यहाँ आपको टेन थाउजेंड प्लेस में सिर्फ वन दिखाई दे रहा है तो वो वन आपको लिखना है। तो sixteen thousand two hundred eighty five हमारी टोटल अमाउंट हो गई है। तो ये है आपकी टोटल अमाउंट, जो सब मिला के रुपीज होते हैं वो sixteen thousand two hundred eighty five है। तो देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फोर्थ में का ये टू था, अब फिफ्थ क्वेश्चन हम देखते हैं। फिफ्थ एग्जाम्पल लिख लिया है, हम पढ़ते हैं पहले और उसका आंसर लिखते हैं। Write the biggest and smallest five digit numbers that can be made using the digits four five zero three seven only once. तो क्या करना है, बिगेस्ट और स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है, वो भी फाइव डिजिट का बनाना है, और हमें डिजिट्स दिए हैं that can be made using the digits. तो ये जो डिजिट दिए हैं हमें उसका यूज करके आपको फाइव डिजिट नंबर बनाना है। कौन सा, बिगेस्ट और स्मॉलेस्ट दोनों बनाने हैं। तो बिगेस्ट नंबर बनाते वक्त बच्चों आपको क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर से जो नंबर से वो लेने हैं। तो कितने भी डिजिट का हो आपको रूल याद रखना है। पहले क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर से, मतलब जो बड़ा है वो पहले लिखना है और फिर छोटा-छोटा करके लिखते जाना है। तो लिखते हैं हम, और अगर जीरो होता है तो वो जीरो लास्ट में ही लेना होता है। तो हम देखते हैं जीरो है तो रूल आपको याद रखना है सिर्फ, नहीं तो जब नंबर हो गए सिर्फ तब आपको डिसेंडिंग ऑर्डर से उसको लिखना है, बिगेस्ट नंबर के लिए डिसेंडिंग ऑर्डर। तो चलिए फर्स्ट हम बड़ा कौन सा है यहाँ से के देखते हैं। फोर है, फाइव है, जीरो है, थ्री है, सेवन है। तो सेवन है तो सेवन लिखा। अब नेक्स्ट देखते हैं कौन सा है, फोर है, फाइव है, जीरो है, थ्री है। तो इसमें जो बड़ा है वो फाइव है बच्चों, तो फाइव लिख लिया। अब नेक्स्ट कौन सा है देखते हैं, सेवन लिखा, फाइव लिखा, तो फोर है, जीरो है, थ्री है। तो आपको फोर लिखना है, तो थ्री से बड़ा है, फोर लिखा। बाद में आपको देखना है थ्री रह गया है तो थ्री लिखा। और जीरो अगर होता है तो उसको लास्ट में लेना है। तो बिगेस्ट नंबर में अगर जीरो आपको दिया गया है, हमेशा लास्ट लेना है उस जीरो को आपको। और ये बिगेस्ट नंबर आपका तैयार हो गया है seventy five thousand four hundred thirty. अब देखते हैं नेक्स्ट। तो रूल्स याद करने हैं, जो भी नंबर हो, जितने भी डिजिट्स का हो, सिर्फ डिसेंडिंग ऑर्डर से लिखना है और जीरो लास्ट में लेना है अगर जीरो होता है तो। तो देखते हैं नेक्स्ट स्मॉलेस्ट नंबर। तो स्मॉलेस्ट नंबर बनाने के लिए असेंडिंग ऑर्डर होती है बच्चों। अगर आपको जो भी नंबर दिए हैं वो असेंडिंग ऑर्डर से लिखने हैं और अगर उनमें जीरो होता है तो वो सेकंड प्लेस में लिया जाता है। तो देखते हैं फर्स्ट हमें स्मॉलेस्ट नंबर स्मॉलेस्ट से स्टार्ट करना है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर से। तो देखते हैं पहला कौन सा है, थ्री। तो फोर है, फाइव है, जीरो है, थ्री है, सेवन है। तो स्मॉल कौन सा है यहाँ का, थ्री है बच्चों। तो यहाँ अगर आप देखोगे तो भी आपको याद आ जाएगा। तो थ्री लिखा। अब क्या करना है, अगर जीरो होता है तो वो सेकंड नंबर पे ही लेना है, लेफ्ट साइड से, मतलब जहां हमने शुरू किया है फर्स्ट स्मॉलेस्ट नंबर आपको लिखने का है और सेकंड टाइम जीरो लेने का है। जीरो अगर होता है तो सेकंड टाइम ही लेने का। अगर नंबर है तो सिर्फ असेंडिंग ऑर्डर से आपको लिखने हैं, मतलब छोटे से बड़ा करके असेंडिंग ऑर्डर से आपको लिखने हैं। तो चलिए देखते हैं, थ्री लिखा, सेकेंड टाइम जीरो लिखना है और बाद में जो नंबर्स है हमारे स्मॉल स्मॉल करके लिखते जाना है। तो थ्री से थोड़ा बड़ा कौन सा है, फोर है, तो फोर आपको लिखना है। तो फोर से बड़ा कौन सा है, फाइव है, तो फाइव आपको लिखना है। और फाइव से बड़ा हमारा रह गया है जो सेवन, तो सेवन लिखना है। तो हमारा फाइव डिजिट का नंबर तैयार हो गया है thirteen thousand four hundred fifty seven. तो रूल्स आपको याद रखने हैं सिर्फ, अगर जीरो होता है तो बिगेस्ट नंबर में लास्ट में लेने का जो भी आपको यहाँ डिसेंडिंग ऑर्डर होती है, और डिसेंडिंग ऑर्डर अगर याद नहीं रहता तो बिगेस्ट नंबर में पहले बिगेस्ट नंबर ही लेने हैं, बड़े नंबर लेने हैं, और जीरो होता है तो लास्ट में लेना है। स्मॉलेस्ट नंबर बनाते वक्त आपको स्मॉल से स्टार्ट करना है, फर्स्ट स्मॉल नंबर लिया, और अगर जीरो होता है तो वो सेकेंड टाइम में ही लेना है और बाद में जो नंबर से आपको वो लिखते जाने हैं। तो हम देखते हैं हमारा सिक्स क्वेश्चन। तो हमने सिक्स क्वेश्चन लिख लिया है। The names of some places and their population are given below. तो जो नेम्स दिए हैं हमें उसका पॉपुलेशन भी दिया है, और use this information to answer the question that follow. और हमें जो क्वेश्चन दिए हैं उसका आंसर करना है ये नंबर्स देख के। ये पॉपुलेशन मतलब जो हमारी, जो लोग, हमारी लोक संख्या है वो देख के आपको क्या करना है, उस पर क्वेश्चन का आंसर देना है। तो देखते हैं क्या दिया है हमें। तो तड़ा, तड़ा 14,642 है, मोरगांव है 87। जो आपको नंबर दिए हैं उसका कुछ पढ़ना, पढ़ने का नहीं है लेकिन समझने का है। तो अष्टी का दिया है पॉपुलेशन हमें, और गगनबावड़ा का दिया है, भामरागढ़ का दिया है, वाशी का दिया है, और बोरवड़ का दिया है, वेले का दिया है और मोरवाड़ा का दिया है। तो ये सब हमें दिए हैं। आपको पढ़ना नहीं आता तो भी आपको जो आंसर करने हैं वो आप लिख सकते हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, which place has the greatest population. तो कौन से प्लेस में यहाँ के ग्रेटेस्ट ज़्यादा पॉपुलेशन है, व्हाट इज इट्स पॉपुलेशन और कितनी है, इसका आंसर हमें करना है। तो देखते हैं हमें ग्रेटेस्ट कैसे निकाल सकते हैं। तो कंपैरिजन करने के लिए हमें जो डिजिट है उतने ही सब है क्या, वो पहले देखते हैं। तो 1 2 3 4 5 डिजिट है, ये भी 1 2 3 4 5 डिजिट है बच्चों, 1 2 3 4 5 डिजिट है, ये भी 1 2 3 4 5 डिजिट है। तो ये भी 5 डिजिट का है, ये भी 5 डिजिट का है, तो ये भी 5 डिजिट का, ये भी 5 डिजिट का है। तो अगर आपको कंपैरिजन करना है, बड़ा छोटा देखना है, तो पहले हमें कितने डिजिट का है वो देखना पड़ेगा। तो अब देखा हमने सब एक जैसे हैं, तो जो हमारा थाउजेंड और टेन थाउजेंड प्लेस है वो हम देखते हैं कि कौन सा बड़ा है ज़्यादा। तो यहाँ फोर्टीन है, एटी सेवन है, सेवेंटी सिक्स है, थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव है और नाइन्टी टू है, नाइन्टी वन है, फिफ्टी फोर है, एटी फाइव है। तो इनमें से आपको सबसे बड़ा नंबर देखना है। तो देखिएगा नाइन्टी टू जो है सबसे बड़ा है, क्योंकि यहाँ फोर्टी है, एटी सेवन है, सेवेंटी सिक्स है, थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव है और नाइन्टी वन है, फिफ्टी फोर है, एटी फाइव है। तो थाउजेंड और टेन थाउजेंड प्लेस से हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो वाशी का जो है हमें बड़ा दिखाई दे रहा है। तो लिखना है हम आपको आंसर। आंसर क्या लिख सकते हैं? Vashi has the greatest population. तो लिखते हैं Vashi has the greatest population, greatest population. और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमें पूछा है? व्हाट इज इट्स पॉपुलेशन। तो कितना है? Ninety two thousand one hundred seventy three. तो वही आपको लिखना है। तो कैसे लिखेंगे? The population is, the population is कितना है वो आपको लिखना है। तो ninety two thousand one hundred seventy three है। तो इसका आंसर हो गया है हमारा Vashi has the greatest population. The population is ninety two thousand one hundred seventy three. तो अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। तो फर्स्ट क्वेश्चन हो गया है कंपैरिजन के लिए डिजिट्स आपको काउंट करने हैं और जो बड़ा है थाउजेंड और टेन थाउजेंड प्लेस में देखना है और वो आपका आंसर जो है वो आपको लिखना है। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन हमने लिख लिया है, तो पढ़ते हैं विच प्लेस मोरवाड़ा और मोरगांव हैज द ग्रेटर पॉपुलेशन। तो मोरेगांव और मोरवाड़ा में कौन सा ग्रेटेस्ट पॉपुलेशन है ये देखना है। तो मोरवाड़ा देखते हैं पहले हम कहाँ है। तो मोरवाड़ा यहाँ है आपका, ये आपका पॉपुलेशन है मोरवाड़ा का। और कौन सा देखना है हमें? तो ये मोरवाड़ा का है। और मोरेगांव का देखना है आपको, तो ये मोरेगांव का है। तो इनमें से कौन सा ग्रेटेस्ट पॉपुलेशन है वो देखना है। तो यहाँ 85 है बच्चों और यहाँ 87 है। तो 85 बड़ा या 87 बड़ा? तो 87 बड़ा है, मतलब मोरेगांव का जो है पॉपुलेशन वो ग्रेटेस्ट पॉपुलेशन है। तो लिखते हैं Moregaon has more population, Moregaon has greatest, greatest population. तो मोर पॉपुलेशन भी लिखेगा तो भी चलेगा आपको। Moregaon has more population, more population than that of Morwada. तो मोरवाड़ा से आपका मोरेगांव का जो है वो ज्यादा है। More population than that of, than that of Morwada. तो मोरवाड़ा से मोरेगांव का जो है वो ग्रेटेस्ट पॉपुलेशन है, मोर पॉपुलेशन है। तो अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, which place has the smallest population, how much is it. तो हम क्वेश्चन लिखते हैं पहले। तो थर्ड क्वेश्चन लिख लिया है, which place has the smallest population, how much is it. तो स्मॉलेस्ट कहाँ का है पॉपुलेशन वो देखना है। तो हमने ग्रेटेस्ट देखा था, अब स्मॉलेस्ट देखना है। तो हमने कंपैरिजन करके देखा था, 40 है, 87 है, 76 है, 35, 35 है, 92 है, 91 है, 54 है, 85 है। तो स्मॉलेस्ट आपको दिखाई दे रहा है 35, लेकिन 35 भी हमें डबल मिला है। तो 35 के आगे का भी नंबर आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि 235 के है हमारे। तो 7 और 9 आगे का नंबर कौन सा स्मॉल है वो देखना है। तो 7 स्मॉल है बच्चों, 9 बड़ा है। तो ये जो आपका आंसर है स्मॉलेस्ट का, तो ये आ जाएगा, क्योंकि आगे का नंबर 9 से 7 छोटा है। तो ये आपका स्मॉलेस्ट पॉपुलेशन है। तो लिखते हैं आंसर। तो कौन सा है? तो गगन बावड़ा। तो Gagan Bawda has the least population. Answer लिखते हैं गगन बावड़ा। तो नेम लिखना है हमें Gagan Bawda. Gagan Bawda has, Gagan Bawda has the least population, मतलब कम है, लीस्ट पॉपुलेशन तो हमने पॉपुलेशन जो कम है वो निकाला है, लीस्ट पॉपुलेशन, और आगे हमें पूछा है हाउ मच इज इट, तो कितना है 35,777, तो वो हम लिखते हैं इट, इट इज, इट इज कितना है वो हमें लिखना है, इट इज 35,777। तो हमने सारे क्वेश्चन किए हैं। Gaganbawada has the least population, it, it is 35,777। तो सब हमारे हो गए हैं। अब यही रुकते हैं बच्चों, आगे का जो है प्रॉब्लम सेट हमें नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय बच्चों।